दोस्तों, जैसा कि हम सब लोग जानते हैं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में ऑर्गेनिक कंपाउंड का नामनक्लेचर भी नामकरण हमको पढ़ना होता है। तो उससे पहले हमको मूल शब्द जो है, वर्ड रूट जो है, जानकारी होनी चाहिए। वर्ड रूट का मतलब है, जैसे जब क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड का हम पढ़ेंगे तो उसमें एलिफैटिक कंपाउंड होते हैं। एलिफैटिक कंपाउंड में जैसे एल्केन है, एल्कीन है, एल्काइन है, ये सब आते हैं। तो इसमें हमको ये पढ़ना है कि किस जैसे श्रृंखलाएं होती हैं। कार्बन परमाणु का एक गुण होता है, कार्बन का एक गुण होता है कि श्रृंखलाएं मतलब श्रृंखलित होने का गुण होता है, बहुत ज़्यादा श्रृंखलित होने का गुण होता है कार्बन में। कार्बन की संयोजकता चार होती है। तो हम ये बताना इसमें आज आपको इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहते हैं कि कार्बन कितने कार्बन होंगे तो हम उसको वर्ड रूट मतलब जो मूल शब्द है मतलब क्या होगा। जैसे जब हम एल्केन, एल्कीन, एल्काइंस या ऑर्गेनिक कंपाउंड का नामनक्लेचर पढ़ेंगे तो उसमें हमको इस चीज़ का बहुत महत्व होगा। अगर हमको इसकी जानकारी नहीं है तो हम नामनक्लेचर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के ऑर्गेनिक कंपाउंड का जो है नहीं कर पाएंगे। तो carbon C one, C one का मतलब है नंबर ऑफ कार्बन एटम। जैसे सी वन कहा गया तो आपको ये मतलब समझ जाना है कि हमारी दी दिया गया ऑर्गेनिक कंपाउंड में कार्बन की संख्या एक है। सी टू जैसे हम बोल रहे हैं, सी थ्री बोलेंगे तो इसका मतलब है जो जो नंबर लिखे हुए हैं वो कार्बन परमाणुओं की संख्या संख्या है। जैसे सी वन को हम क्या कहेंगे, सी वन, सी वन का मतलब है मेथ, सी टू का मतलब है एथ, सी थ्री का मतलब है प्रोप, सी फोर का मतलब है ब्यूट, सी फाइव का मतलब पेंट, सी हेक्स मतलब सी सिक्स का मतलब हेक्स, सिक्स सेवन का मतलब हेप्ट, सी एट का मतलब ऑक्ट, सी नाइन का मतलब नॉन, सी टेन का मतलब डेक, सी इलेवन का मतलब अनडेक, सी ट्वेल्व का मतलब डोडेक, सी थर्टीन का मतलब थर्टीन का मतलब ट्राइडेक। इसी प्रकार से टेट्राडेक, पेंटाडेक, हेक्साडेक, हेप्टाडेक, ऑक्टाडेक। तो इस प्रकार से हम लोग जो है मतलब ये जान जाएंगे। जैसे आइए जानते हैं, हम आपको बता दिए हैं word root for different carbon atom, भिन्न भिन्न कार्बन श्रृंखलाओं के लिए शब्द मूल। श्रृंखला की लंबाई, श्रृंखला की लंबाई का मतलब है कि आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड में कितने कार्बन हैं उनको हम क्या कहेंगे। जैसे सी वन कार्बन की श्रृंखला में एक है तो जैसे इसमें एक है तो मेथ कहेंगे। सी टू Eth, C three prop, C four but, C five pent, C six hex, six seven hept, C eight oct, C nine, C nine non, C ten dec, C eleven undec, C twelve dodec, C thirteen tridec, C eighteen. मतलब ट्राइडेक के बाद फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन जो भी आएगा उसका जो है टेट्राडेक, पेंटाडेक, हेक्साडेक, हेप्टाडेक, सी एटीन का ऑक्टाडेक, सी ट्वेंटी का आइकास, सी थर्टी का ट्राइकॉन्ट, मतलब हम पढ़ते हैं और इसको याद कर लेंगे। आप लोग जो है इसको एक पेज पर लिख लीजिए, नोट कर लीजिए और इसको जो है याद कर लीजिए, क्योंकि इसका जो है हमारे जो क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड है, वर्गीकरण है कार्बनिक यौगिकों का, उसमें इसका बहुत महत्व है। जैसे हम आपको बता दें एलिफैटिक कंपाउंड का इसमें बहुत ज़्यादा मतलब में बहुत इसका महत्व है। जैसे सी एच फोर हम, हमने कहा तो इसमें आपको यह समझ जाना है कि एक कार्बन है तो यहाँ पर क्या होगा, मेथ लगेगा। फिर आगे बताएंगे कि इसमें मतलब है कौन, किस चीज़ का, ये कंपाउंड का नाम क्या है। जैसे सी टू एच सिक्स लिख दिए तो इसमें मतलब क्या लगेगा, तो इसका मतलब है सी टू कार्बन परमाणुओं की संख्या दो है तो यहाँ पर हो जाएगा एथ। अगर मान लीजिए सिक्स सिक्स एच एट लिख दीजिए, कुछ भी लिख दीजिए, तो कहने का मतलब है कि सी फाइव लिख दिया गया, कुछ भी लिख दिया गया, पाँच दूनी दस, दो बारह, मतलब ये पेंटेन हो जाएगा, ये एथेन हो जाएगा, मेथेन हो जाएगा। आपको जब हम हाइड्रोकार्बन पढ़ाएंगे तो उसमें एल्केन, एल्कीन, एल्काइंस, और जब क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड पढ़ाएंगे तो उसमें हम पूरा बताएंगे कि एलिसाइक्लिक कौन से होते हैं, एरोमेटिक कौन से होते हैं, एलिफैटिक कौन से होते हैं, ओपन चेन कौन से होते हैं, क्लोज, क्लोज्ड चेन कौन से होते हैं, और एरो और हेट्रोसाइक्लिक कंपाउंड क्या होते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में बताएंगे। आज जो है इतना ही इस वीडियो में। आप लोग जो है शब्द मूल्य याद कर लीजिए कि सी पाँच हैं जिस यौगिक में, उसको हम सी फाइव मतलब पेंट लगाकर फिर आगे क्या लिखना है वो हम जब नामनक्लेचर जब आगे पढ़ाएंगे तो उसमें पूरा आपको बताएंगे। धन्यवाद दोस्तों।